नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो पर हम लोग बात करेंगे छत्तीसगढ़ स्वास्थ्य विभाग में जो भर्ती होने वाली है उसके बारे में। हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं बताना चाहूँगा कि छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य विभाग में बहुत ही ज़्यादा भारी मात्रा में भर्ती होने वाली है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर इसी के बारे में आप लोगों को मैं फुल डिटेल से बताऊंगा कि कितने पदों के लिए भर्ती होने वाली है, क्या-क्या पद रहेंगे और किस किस विभाग में भर्ती होगी। तो चलिए आगे जानते हैं विस्तार से। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड सब्सक्राइब के साइड में दिए बेल आइकन को एक बार प्रेस कर दीजिए। छत्तीसगढ़ में 10 मेडिकल कॉलेज खुलने वाली है, जिसमें से 8 तो खुल ही गया है और 2 मेडिकल कॉलेज के लिए और मंजूरी मिल चुकी है। तो कुल मिला के 10 मेडिकल कॉलेज के लिए स्टाफ की भर्ती होने वाली है, कर्मचारियों की भर्ती होने वाली है। तो ये जो 10 मेडिकल कॉलेज है उससे संबंधित अस्पताल तथा ये 10 मेडिकल कॉलेज के लिए लगभग 4 से 5 हजार पदों के लिए भर्ती होने वाली है और ये जो भर्ती होगी वो व्यापम के माध्यम से होगी। तो दोस्तों, इस प्रकार की जो भर्ती पहली बार व्यापम के माध्यम से होगी और इसमें जो पद रहेंगे वो तृतीय व चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों के लिए रहेगी, जिसमें नर्सिंग, पैरामेडिकल स्टाफ, वार्ड ब्वाय और आया जैसे पद शामिल रहेंगे। पहले क्या होता था कि जो अस्पताल होते थे, कॉलेज होते थे, वो अपने स्तर पर, अपने लोकल स्तर पर इसमें भर्ती करते थे, जिसमें बहुत ही ज़्यादा समय लगता था तथा दांव पेच भी चलते थे। तो इस प्रकार की असुविधाओं से बचने के लिए अब इसे व्यापम के माध्यम से भर्ती किया जाएगा। इन तमाम पदों के लिए चिकित्सा शिक्षा विभाग के द्वारा प्रस्ताव भेज दिया गया था, जिसके लिए सरकार के द्वारा प्रस्ताव की मंजूरी दे दी गई है, सभी पदों के लिए मंजूरी दे दी गई है और इसके लिए बहुत ही जल्द भर्ती चालू होने वाली है। छत्तीसगढ़ में अभी महासमुंद, कोरबा, कांकेर, दुर्ग, रायगढ़ और बाकी कॉलेजों के खाली पदों में व्यापम के माध्यम से भर्ती किया जाएगा। हाल ही में हाई कोर्ट ने अंठावन फीसदी आरक्षण को खत्म कर 50 फीसदी आरक्षण देने का आदेश दिया है। इसी कारण से छत्तीसगढ़ में विज्ञापन जारी नहीं हो रहा है। दावा किया जा रहा है कि नई भर्ती प्रक्रिया इसी फैसले के अनुसार ही होगी, लेकिन हाई कोर्ट के फैसले को राज्य सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। इसी वजह से भर्ती प्रक्रिया बंद है, विज्ञापन जारी नहीं हो रही है। तो बहुत ही जल्द इसका जो निराकरण हो जाएगा, उसके बाद इसके लिए विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। छत्तीसगढ़ में 2 और नए मेडिकल के लिए मंजूरी दी गई है, कवर्धा और जांजगीर चांपा। इसके लिए भी आठ सौ छियानवे और आठ सौ छियानवे मतलब 1700 के लगभग पदों के लिए इसके लिए भी मंजूरी मिलने वाली है। इसके लिए प्रस्ताव भेज दिया गया है और इसके लिए भी बहुत ही जल्द मंजूरी मिलने वाली है और इसकी भर्ती भी हो सके तो साथ में एक साथ हो जाएगी। तो दोस्तों कुल मिला के जो भर्ती होगी वो तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के लिए होगी, जिसमें स्टाफ नर्स, क्लर्क, विभिन्न टेक्नीशियन, रेडियोग्राफर, फार्मासिस्ट, सफाई कर्मी, आया, लैब असिस्टेंट आदि पद शामिल रहेंगे। तो दोस्तों अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं सीजी व्यापम की, तो तैयारी में अच्छे से लग जाइए, क्योंकि बहुत ही जल्द भर्ती प्रक्रिया चालू होने वाली है। सो फ्रेंड्स, इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।